Hello guys, good morning. और एक live trading सेशन में आपका स्वागत है। आज का डेट है 27 एंड टाइम है नौ बज के ट्वेंटी सिक्स मिनट। ऑलरेडी 10 मिनट हो चुके हैं मार्केट को ओपन होके। एंड uh, निफ्टी की चार्ट अगर देखें तो निफ्टी जो रेंज मैंने बताया था उस रेंज के अंदर ही अभी ट्रेडिंग करता हुआ देखिए सेंट्रल पिवट के ऊपर ओपन तो हुआ है एंड फिर ये देखिए पीडीएच को अभी भी ब्रेक नहीं कर पाया। प्रीवियस डे की जो हाई था उनको अभी भी उनके ऊपर अभी भी सस्टेन नहीं कर पाया। तो एक बार इसके ऊपर सस्टेन करें देन हम निफ्टी में लॉन्ग जाने के लिए सोच सकते हैं। BankNifty ऑब्वियसली देखिए इस लेवल्स को ब्रीच कर चुके हैं। BankNifty में पोजीशंस बनाए जा सकते हैं टिल 43,070 75 पॉइंट के लिए, छोटा सा पॉइंट के लिए यहाँ पे पोजीशंस बनाए जा सकते हैं। एंड स्टॉप लॉस रहेगा जस्ट ये जो कैंडल है इस कैंडल के बिलो, ठीक है। ये एग्रेसिव पोजीशंस हो सकता है। So let me make one position but with less quantity, 42,900। Previous day analysis video अगर देखें, मैंने वहाँ पे क्लियरली कहा था कि अगर सेंट्रल पिवोट यानी 42,700 के ऊपर है तब तक आप हार्ड डिप में बाय कर सकते हो। देखिए यहाँ पे ओपन हुआ, ओपन होने के बाद देखिए यहाँ पे ओपन हुआ, ओपन होने के बाद इसने सेंट्रल पिवोट को एक बार टेस्ट किया यानी सीपीआर को टेस्ट की एंड फिर से अभी पीडीएच को भी ब्रेकआउट कर रहा है। तो इस सिचुएशन में यहाँ पे लेस क्वांटिटी के साथ पोजीशंस बनाया जा सकता है क्योंकि ट्रेंड जो है ट्रेंड स्लाइटली बुलिश है। अगर मैं यहाँ पे पोजीशंस बनाता हूँ एंड स्टॉप लॉस रहेगा just below this candle, that's mean 49 point and target रहेगा यहाँ पे, तो रिस्क एंड रिवॉर्ड 2 बैठ रहा है। ओके चलो एग्जीक्यूटेड एंड पीएनएल अगर देखें तो 900 rupees losses. So reason behind this trade की अगर बात करें तो पहला रीज़न ये है कि ये जो ट्रेंड है ये बुलिश है। And next reason previous day की क्लोजिंग अगर देखें, प्रीवियस डे क्लोजिंग अच्छा खासा यहाँ पे बुलिश क्लोजिंग मिला था, ठीक है। एंड uh, अभी फाइनली इस प्रीवियस डे हाई को ब्रीच किया एंड फिर रिटेस्ट किया next candle, that's why I am taking this positions. And third and final reason जो है वो है कि यहाँ पे रिस्क एंड रिवार्ड हमारा सही बैठ रहा है और मैं रिस्क मैनेज कर सकता हूँ बाय टेकिंग दिस पोजीशंस। देखिए स्टॉप लॉस जो है जस्ट यहाँ पे फोर्टी फाइव पॉइंट के आसपास एंड नाइन्टी पॉइंट के आसपास हमारा यहाँ पे टारगेट बैठ रहा है। That's why I took position here. Now let's see BankNifty इस लेवल को टेस्ट करते हैं। 43,000 से इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस भी है। यहाँ पे हमारा पहला टारगेट रहेगा। यहाँ पे मैंने हाफ क्वांटिटी बुक करूँगा अगर ये टारगेट हिट करते हैं, and then rest quantity and then rest quantity को मैं ट्रेल करके ले जाना पसंद करूँगा। सो लेट्स सी गाइस, फिर से पीडीएच को टेस्ट कर रहा है and I am going to add some quantity, और क्वांटिटी मैं यहाँ पे ऐड करने वाला हूँ, लेकिन हमारा स्टॉप लॉस फिक्स्ड रहेगा। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे ले रहा हूँ तो स्टॉप लॉस नीचे आएगा, ऐसा नहीं है, स्टॉप लॉस फिक्स्ड यहाँ पे।
So guys as you can see on the screen, देख सकते हैं कैंडल हमारे जो स्टॉप लॉस था उसके नीचे क्लोजिंग दे चुके हैं। हो सकता है कि यहाँ पे सेंट्रल पिवोट को टेस्ट करें। देखिए क्लोजिंग देने के बाद ही नेक्स्ट कैंडल यहाँ पे अपसाइड जाने की कोशिश कर रहा है, but I am going to close this position and फिर हम देखेंगे कोई अपॉर्चुनिटी मिले तो फिर पोजीशंस बनाएंगे। So 45,000 loss booked from initial position. So देखते हैं। एंड ऑलरेडी मैंने आपको बताया था कि रीजन बिहाइंड दिस ट्रेड, लेकिन इसने सस्टेन नहीं कर पाया। अभी भी इसने अभी भी अपसाइड जा सकता है, ऐसा कोई नहीं है कि डिप में हमको बाई करना था, बट अकॉर्डिंग रिस्क मैनेजमेंट इसको मुझे ख़त्म करना है, अदरवाइज अगर इस लेवल तक भी आ जाए तो बड़ा लॉस हो सकता है। That's why I close this position. Okay, अभी भी अगर जैसे ही इस लेवल को ब्रीच करे ना, जो भी जहाँ से हमारा एंट्री हुआ था, फिर मैं पोजीशंस ले सकता हूँ, या फिर सेंट्रल पिवट थोड़ा नीचे आए तो फिर मैं यहाँ पे भी एंट्री कर सकता हूँ। देखिए ट्रेडिंग में 100% कुछ नहीं होता है। आप एंट्री लेने के बाद आपके हाथ में कुछ नहीं है, हो सकता है कि आपका टारगेट हिट हो जाए या फिर स्टॉप लॉस, लेकिन आप अपना रिस्क को मैनेज करके चल सकते हो कि कितना रिस्क आपको लेना है, कितना लॉस आपको लेना है। जैसे ही आपका एसएल हिट हो तो close the position and try कीजिए, एंड ट्राई कीजिए नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी की। दैट्स वाई मैंने पोजीशन से निकल गया। अभी मैं नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी के लिए इंतजार करूंगा, अगर सेंट्रल पिवट के आसपास आए या फिर इस लेवल्स की ब्रेकआउट हो, फिर मैं पोजीशंस बनाऊंगा। So that's all for this video guys. Video इसको लगा प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को जरूर शेयर कीजिए, एंड आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको जानना है कि मैं कैसे ट्रेड करता हूँ ये सारे लेवल्स एंड प्राइस एक्शंस को देखते हुए, तो आप हमारे इस कोर्स को सब्सक्राइब कर सकते हो एंड उसकी लिंक उसकी लिंक इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप अगर हमारे अंडर अकाउंट ओपन करते हो तो सिंपल आप हमारे प्राइम टेलीग्राम चैनल में भी फ्री में जुड़ जाएंगे। सो थैंक यू. देखिए अभी देखिए अभी भी हमारी स्टॉप लॉस के ऊपर ही आ गया, एक कैंडल क्लोजिंग तो दिए फिर आप आ गया, लेकिन अभी मैं पोजीशंस नहीं बनाऊंगा। यहाँ पे बनाया जाएगा या फिर इस पॉइंट के आसपास बनाया जाएगा। So let's see.